Hello student, welcome back to my channel Samrat Academy. तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, त्रैमासिक पेपर आप लोगों का चल रहा है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सामाजिक विज्ञान, ठीक है। सामाजिक विज्ञान के full solution के बारे में, जो पेपर आने वाला है उसका पूरा फुल मैं आप लोगों को सोल्यूशन बताने वाला हूँ। एक बार मैं पेपर दिखा देता हूँ ताकि आपको विश्वास हो कि हाँ कौन सा पेपर आने वाला। देखिए जो ये पेपर है मैं इसका पूरा full solution कराने वाला हूँ, ठीक है। तो मेरे साथ बने रहिए, इसका पूरा full solution जान लीजिए और अच्छे तरीके से इसे पूरे प्रश्नों को याद कर लीजिए ताकि पेपर में आपको एक परसेंट दिक्कत ना हो, ठीक है। तो आइए चलते हैं सीधे प्रश्न की तरफ। और पहला प्रश्न जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे, पहला प्रश्न यहाँ पे है कि सही विकल्प को चुनकर लिखिए, सही विकल्प को चुनकर लिखना है, ठीक है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों पहला प्रश्न देखिए क्या है। पहला प्रश्न है कोयले की सर्वोत्तम किस्म है, कोयले की सर्वोत्तम किस्म है बताइए। एंथ्रासाइट की पीट की मैग्नेटाइट की हेमेटाइट। तो कोयले की जो सर्वोत्तम किस्म होती है वो होती है एंथ्रेसाइट। क्या होती है? एंथ्रेसाइट। क्वेश्चन नंबर पहले का फर्स्ट आंसर होगा एंथ्रेसाइट, ठीक है, क्लियर। चलिए अब क्वेश्चन नंबर दूसरे की तरफ बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा है कि 1800 क्रांति के विद्रोह की पहली घटना कहाँ पर हुई? अठारह क्या जो विद्रोह की पहली घटना कहाँ हुआ बताइए। बैरकपुर छावनी की मेरठ की दिल्ली की कानपुर, ठीक है, बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की जो पहली घटना हुई थी वह मेरठ हुई थी। कहाँ? मेरठ में हुई थी। कहाँ पे? मेरठ में हुई थी। इसलिए ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा है कि बंगाल विभाजन किसने किया? क्वेश्चन क्या है कि बंगाल विभाजन किसने किया बताइए। लॉर्ड कर्जन ने कि लॉर्ड रिपन ने कि विलियम बेंटिक ने कि महारानी विक्टोरिया ने? बताइए बंगाल विभाजन किसने किया? तो बंगाल विभाजन लॉर्ड कर्जन ने। क्या? लॉर्ड कर्जन ने। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। किसने? लॉर्ड कर्जन ने। चलिए बढ़िए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर चौथा। क्वेश्चन नंबर चौथा है कि किसने कहा भारतीय संविधान भारतीयों के इच्छानुसार होगा? किसने कहा कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छानुसार होगा बताइए। बाल गंगाधर तिलक ने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, कि महात्मा गांधी ने, कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने? बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो मैं बता दूं कि इन चारों ऑप्शन में से किसने कहा कि भारतीय संविधान भारतीयों के इच्छानुसार होगा, तो वो थे महात्मा गांधी। किसने कहा? महात्मा गांधी ने। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न देखिए कि निम्न में से कौन सा प्रजातंत्र की सफलता में बाधक तत्व नहीं है? इन चारों में से बताना है कि कौन सा प्रजातंत्र की सफलता में बाधक तत्व नहीं है। गरीबी, बेरोजगारी की निरक्षरता की आधुनिकीकरण।
आधुनिकीकरण। बताइए इन चार ऑप्शन में से कौन सा होगा? तो निम्न में से कौन सा प्रजातंत्र की सफलता बाधक तत्व नहीं है? वो है ऑप्शन डी, आधुनिकीकरण जो है वह प्रजातंत्र की सफलता में बाधक तत्व नहीं है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। चलिए पहला प्रश्न समाप्त होता हुआ, अब दूसरा प्रश्न देखिए। दूसरा प्रश्न कह रहा है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है कि बहादुर शाह द्वितीय को भारत से निर्वाचित कर भेज दिया गया। कह रहा है कि बहादुर शाह द्वितीय को भारत से निर्वाचित करके कहाँ भेज दिया गया? तो रंगून। कहाँ? रंगून। यहाँ पे अच्छे तरीके से लिख देता हूँ, नोट कर लीजिए। कहाँ भेज दिया गया? रंगून भेज दिया गया। कहाँ पे? रंगून। ठीक है, चलिए पहला प्रश्न के लिए। दूसरा प्रश्न इसका कि भा संविधान का रक्षक है, संविधान का रक्षक इसमें भरना है। तो संविधान का रक्षक जो होता है वो सर्वोच्च न्यायालय होता है। क्या? सर्वोच्च न्यायालय। चलिए नोट कीजिए, सर्वोच्च न्यायालय। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय। दूसरा में क्या भरा जाएगा? सर्वोच्च न्यायालय। ठीक है, चलिए तीसरा, तीसरा प्रश्न है कि आर्थिक विकास एक प्रक्रिया है। जो आर्थिक विकास एक कौन सी प्रक्रिया होती है? ठीक है, तो वह आर्थिक प्रक्रिया होती है। क्या? आर्थिक। इसमें क्या भराया जाएगा? आर्थिक भराया जाएगा। कौन सी प्रक्रिया होती है? आर्थिक प्रक्रिया होती है। चलिए चौथा, इंडिया विजन 2020 का प्रकाशन वर्ष कब हुआ? तो इंडिया विजन 2020 का जो प्रकाशन वर्ष है वो उन्नीस सौ अंठानवे है। क्या? उन्नीस सौ अंठानवे है। तो इंडिया विजन 2020 का प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे होगा। ठीक है, तो चौथा में उन्नीस सौ अंठानवे भरा जाएगा। पांचवा प्रश्न लास्ट, दूरसंचार के माध्यम से वस्तुओं का क्रय विक्रय करना कहलाता है। दूरसंचार के माध्यम से वस्तुओं का क्रय और विक्रय करना जो कहलाता है क्या? तो मैं नाम लिख देता हूँ, उसका नाम लिखिए, बहुत अच्छा नाम है, tele tele marketing tele marketing क्या कहलाता है? टेली मार्केटिंग कहलाता है, टेली मार्केटिंग। यह नाम बिल्कुल याद होना चाहिए। ठीक है, इसमें पांचों में क्या भरा जाएगा? टेली मार्केटिंग भरा जाएगा। ठीक है, चलिए I hope आपको क्वेश्चन नंबर दूसरा भी क्लियर हो गया। तीसरा प्रश्न देखिए, तीसरा प्रश्न है कि एक वाक्य में उत्तर लिखिए, एक वाक्य में उत्तर लिखना है। ठीक है, तो जान लेते हैं। देखिए क्या है, पहला है, कह रहा है कि उन्नीस सौ चौरासी के, उन्नीस सौ चौरासी में, उन्नीस सौ चौरासी में मध्य प्रदेश के किस जगह रासायनिक गैस का रिसाव हुआ था? उन्नीस सौ चौरासी में मध्य प्रदेश के किस जगह, मध्य प्रदेश में वो कौन सा जगह है जहाँ रासायनिक गैस का रिसाव हुआ था? ठीक है, तो भोपाल। क्या है, क्या डालेंगे? भोपाल में। ठीक है, भोपाल होगा इसका आंसर। ठीक है, चलिए अब देखिए दूसरा क्वेश्चन। दूसरा कह रहा है कि किसका बलिदान प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में पहली आहुति थी? किसका बलिदान प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में पहली आहुति थी? तो क्या होगा? वीरांगना, यहाँ लिखिए नाम, वीरांगना।
वीरांगना अवंतीबाई, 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 ठीक है। कह रहा है कि किसका बलिदान प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में पहली आई थी? वीरांगना अवंतीबाई, ठीक है, यह होगा आंसर, ठीक है। चलिए तीसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न है कि भारत में बेरोजगारी के कितने प्रकार हैं? तो भारत में बेरोजगारी के कितने प्रकार हैं? तो पांच। कितने प्रकार हैं? पांच हैं। कौन कौन? तो यहाँ पे नाम भी लिख सकते हैं। पहला है चक्रीय बेरोजगारी, क्या? चक्रीय बेरोजगारी, ठीक है। दूसरा है यहाँ पे मांग में कमी, मांग में कमी, दूसरा क्या है? मांग में कमी। और तीसरा है संरचनात्मक, संरचनात्मक बेरोजगारी। तीन ठो हो गया, दो नाम और लिख देता हूँ। क्या? प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी, प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी। और पांचवा मौसमी, मौसमी बेरोजगारी। तो पांच हो गया ना टोटल। तो यह बेरोजगारी है। भारत में बेरोजगारी के कितने प्रकार है? पांच है। पांचों का नाम मैंने लिख दिया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि व्यक्ति की जीवित रहने की औसत आयु को कहते हैं। व्यक्ति की जीवित रहने की जो औसत आयु को क्या कहते हैं? तो जीवन काल कहते हैं। क्या कहते हैं? जीवन काल कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जीवन काल, ठीक है। चलिए पांचवा कि हाल मार्क किसकी गुणवत्ता प्रमाणित करता है? जो हाल मार्क किसकी गुणवत्ता प्रमाणित करता है? तो प्लेटिनम की करता है, सोने की करता है और चांदी की करता है, ठीक है। तो प्लेटिनम, सोना, चांदी होगा, ठीक है, इसका आंसर। चलिए तीसरा प्रश्न यहाँ पे अच्छे तरीके से क्लियर हो गया ना, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अब प्रश्न नंबर चौथा, प्रश्न नंबर चौथा कह रहा है कि सही जोड़ी लिखिए, मतलब सही मिलान करना है इसमें कि सही मिलान क्या होगा, ठीक है। तो देखिए सुनामी, तो सुनामी किससे मिलेगा? तो सुनामी आपका मिल जाएगा यहाँ पाँचवें से कि 26 दिसंबर 2004 को पहली सुनामी आया था, ठीक है, 26 दिसंबर 2004 को। इसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन, तो भारत छोड़ो आंदोलन किससे मिलेगा? तो यह मिल जाएगा ऑप्शन फोर से, 1942। किससे मिल जाएगा? 1942 से। भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? 1942। आ, हीरोइन, ठीक है, हीरोइन एक क्या है? मादक पदार्थ होता है। हीरोइन क्या है? एक मादक पदार्थ होता है, इसलिए हीरोइन पहले से मिल जाएगा। इसके बाद प्रथम पंचवर्षीय योजना, प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था, तो यह दूसरा से मिल जाएगा। किससे? दूसरा से। उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम पंचवर्षीय योजना हुआ था, ठीक है। बच गया आपका उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम, तो उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम कब? उन्नीस सौ छियासी में लागू हुआ। का उन्नीस सौ छियासी में, तो ये तीसरे से मिल जाएगा। तो मिलान आपको समझ में आ गया ना, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। चलिए एक बार मिला देते हैं, अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा आपको। तो पहला जो है वो मिलेगा पांचवा से, ठीक है, और भारत छोड़ो आंदोलन ये मिलेगा आपका चौथा से। इसके बाद हीरोइन एक क्या है? मादक पदार्थ है। पंचवर्षीय योजना कब स्टार्ट हुआ?
ठीक है, उन्नीस सौ इक्यावन से, तो ये तीसरा से मिल जाएगा। और ये वाला पांचवा किससे मिल जाएगा, अरे चौथा वाला दूसरा से और पांचवा वाला किससे मिल जाएगा, तीसरा से। यह मिलान है, अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए, पाँच नंबर का आएगा, ठीक है। I hope आपको एकदम अच्छे तरीके से क्लियर हो गया, ठीक है। चलिए चौथा प्रश्न क्लियर हो गया ना, पांचवें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। पांचवा प्रश्न देखिए क्या है। पांचवा प्रश्न हमसे ये पूछ रहा है कि सत्य और असत्य लिखिए। क्या पूछ रहा है, सत्य और असत्य लिखिए। चलिए देखते हैं। पहला है कि भूकंप, बाढ़ एवं सूखा प्राकृतिक आपदा है, तो बिल्कुल क्या है, यह सत्य है। ये जो होती हैं सब क्या होता है, प्राकृतिक आपदा होता है, ठीक है। दूसरा प्रश्न देखिए, दूसरा प्रश्न कह रहा है कि दूसरा प्रश्न, भारतीय संसद के तीन सदन हैं, तो भारतीय संसद के दो सदन होते हैं, ठीक है, इसलिए क्या हो जाएगा, यह असत्य। क्या हो जाएगा, यह असत्य हो जाएगा। दूसरा क्या हो जाएगा, असत्य, ठीक है। चलिए तीसरा देख लीजिए। तीसरा है जनसंख्या विस्फोट देश के विकास में सहायक है। जनसंख्या जो है वो विस्फोट देश के विकास में सहायक है, तो बिल्कुल सत्य है। क्या हो जाएगा, सत्य। तीसरा के क्या हो जाएगा, सत्य। चौथा है कि प्राचीन काल में भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था, बिल्कुल सत्य बात है, ये भी क्या है, सत्य है। पांचवा है उपभोक्ता वह व्यक्ति है जो वस्तुएँ बेचता है, नहीं, असत्य। उपभोक्ता वह व्यक्ति होता है जो वस्तु को खरीदता है, इसलिए क्या हो जाएगा, यह सत्य है। तो ये पांचों आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन के बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है question number six. Question number six है यहाँ पे कि नीली क्रांति का अर्थ लिखिए। नीली क्रांति का अर्थ लिखिए, या तो भारत में तांबा उत्पादक दो क्षेत्रों के नाम लिखिए, इन दोनों में से कोई एक करना है। तो देखिए यह सिंपल है, आप ये इसका नाम लिख लीजिए। यह सिंपल है कि भारत में तांबा उत्पादक के दो क्षेत्रों के नाम, तो कौन कौन से हैं, एक तो आप एमपी लिख लीजिए, मध्य प्रदेश, ठीक है, दूसरा राजस्थान। मध्य प्रदेश और राजस्थान ये भारत में तांबा उत्पादक के क्षेत्र है। वैसे तो तीन है, झारखंड भी है, ठीक है, लेकिन दो ही लिखना है तो कोई लिख सकते हैं, मध्य प्रदेश, राजस्थान और झारखंड में से कोई दो लिख लीजिएगा। तो यहाँ से प्रश्न नंबर छठवां भी क्लियर हो गया ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर सातवें की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सातवां है, कह रहा है कि सूखा आपदा के लिए उत्तरदायी दो मानवीय कारक लिखे। सूखा आपदा के लिए उत्तरदायी दो मानवीय कारक लिखना है, ठीक है। तो पहला है, यहाँ लिख लीजिए, पहला, पक्षियों को लाल मसूर खिलाएँ, ठीक है। देखिए सूखा आपदा के लिए दो उत्तरदायी दो मानवीय कारक हैं, और दूसरा क्या पूछा है, सड़क दुर्घटना से बचने के दो उपाय लिखे। तो इस प्रश्न को छोड़ देता हूँ, इस प्रश्न को बता देता हूँ क्योंकि इजी यह है। सड़क दुर्घटना से बचने के दो उपाय, तो सड़क दुर्घटना से बचने के दो उपाय हैं, कौन कौन? पहला है पक्षियों को, पक्षियों को लाल मसूर खिलाएं, लाल मसूर खिलाएं। यह आपका पहला उपाय है सड़क दुर्घटना से बचने का। और दूसरा उपाय क्या है, यहाँ नोट कीजिए। दूसरा है हनुमान मंदिर से, हनुमान मंदिर से, हनुमान मंदिर से कलाई पर, कलाई पर मौली बंधवाएं। क्या है, कलाई पर क्या बंधवाएं, मौली बंधवाएं। ये दूसरा उपाय है, ठीक है। तो दोनों उपाय क्लियर हो गया ना। पहला पक्षियों को लाल मसूर खिलाएं, दूसरा हनुमान मंदिर से कलाई पर मौली बंधवाएं, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर आठवां, प्रश्न नंबर आठवां है कि संघात्मक शासन प्रणाली के दो लक्षण लिखिए, ठीक है। संघात्मक शासन प्रणाली के दो लक्षण लिखिए। तो देखिए कौन से दो लक्षण हैं, तो पहला लिखिए संविधान की सर्वोच्चता। पहला है क्या, संविधान की सर्वोच्चता। पहला क्या है, संविधान की सर्वोच्चता, ठीक है, नोट कर लीजिए, संविधान की सर्वोच्चता। और दूसरा क्या है, यहाँ पे नोट कीजिए कि लिखित और कठोर संविधान, लिखित और, लिखित और कठोर संविधान, ये आपका संघात्मक शासन प्रणाली के दो लक्षण है, ठीक है। I hope आपको ये प्रश्न नंबर आठवां एकदम क्लियर हो गया होगा, ठीक है। दोनों में इसको ये करना था तो एक हमने कर दिया। चलिए प्रश्न नंबर नाइन की तरफ। प्रश्न नंबर नाइन है कि वाणिकवाद के अनुसार विकास का अर्थ है। फिर कह रहा है कि राष्ट्रीय आय की गणना किस समय अवधि में की जाती है। तो यह प्रश्न को मैं छोड़ देता हूँ, यह प्रश्न बता देता हूँ कि राष्ट्रीय आय की गणना किस समय अवधि में की जाती है, ठीक है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, एक अप्रैल से लेके एक अप्रैल से लेके इकतीस मार्च तक, ठीक है, एक अप्रैल से लेके इकतीस मार्च तक की अवधि के लिए राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है, एक अप्रैल और इकतीस मार्च के बीच, ठीक है। क्लियर हो गया प्रश्न। तो यहाँ प्रश्न नंबर नाइन भी क्लियर होता हुआ, ठीक है। प्रश्न नंबर टेन की तरफ बढ़ चलते हैं। प्रश्न नंबर दसवां देखिए क्या है कि उपभोक्ता के दो कर्तव्य लिखिए, फिर ये है उपभोक्ता शोषण के दो प्रकार लिखिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ये वाला प्रश्न बता देता हूँ कि उपभोक्ता के दो कर्तव्य कौन कौन से हैं। तो पहला है कि कम वजन तौलना, कम वजन तौलना, कम वजन तौलना, और दूसरा आपका है अधिक कीमत वसूलना, अधिक कीमत वसूलना। तो यह दो क्या है, उपभोक्ता के दो कर्तव्य हैं कि कम वजन तौलना और अधिक कीमत वसूलना, ठीक है। यह प्रश्न नंबर दसवां क्लियर होता हुआ, ये दो दो नंबर का प्रश्न आता है, ठीक है। इसके बाद तीन नंबर का प्रश्न है जो कि आपको करना है, ठीक है। इसको सर्च मार के कहीं से भी आप इसको याद कर लीजिएगा, क्या कि हरित क्रांति के तीन विशेषताएं लिखिए या तो आंवले के तीन औषधीय उपयोग लिखिए, इसको आपको कर देना है, ठीक है। खोज के लिख लीजिएगा, आप मोबाइल पे गूगल पे भी सर्च करेंगे तो मिल जाएगा इसका आंसर, ठीक है, क्योंकि यही पेपर आने वाला है तो अच्छे तरीके से तैयारी कर लीजिए। बारहवां प्रश्न है कि जनसंख्या विस्फोट के तीन प्रभाव लिखिए या तो बेरोजगारी दूर करने के कोई तीन उपाय लिखिए, इसको भी आप अपने से लिख कर लेना है, ठीक है।
इसके बाद देखिए तेरहवां है प्रश्न कि प्रजातंत्र की सफलताओं में बाधक तीन तत्व लिखिए, या तो मादक पदार्थों के सेवन के तीन प्रकार लिखिए। ये भी प्रश्न आप गूगल पर सर्च करके दोनों में से कोई एक याद कर लीजिएगा। चौदहवां प्रश्न है देखिए कि आर्थिक विकास की कोई तीन विशेषता लिखना है, या तो विकसित एवं विकासशील देशों में कोई तीन अंतर बताना है। ये भी प्रश्न आपको तैयार करके ही जाना है, जो कि तीन नंबर। अब प्रश्न जो आएगा ना वो चार नंबर का आएगा। चार नंबर के प्रश्न में कौन कौन से हैं कि काली मिट्टी की चार विशेषताएं आपको लिखना है और वन्य प्राणी संरक्षण के चार उपाय। तो इसमें से कोई एक लिख लीजिएगा। तो काली मिट्टी की चार विशेषताएं ईजी, आप इसको लिख पाओगे अच्छे तरीके से, ठीक है। चलिए सोलहवां प्रश्न देख लीजिए कि उग्र राष्ट्रवाद के उदय के चार कारण लिखिए या भारत में राष्ट्रीय जागृति के चार कारण लिखिए। यह भी प्रश्न आपको तैयार करके जाना है, ठीक है। चलिए सत्रहवां देखें, सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाए जाने के क्या कारण थे, या तो जंगल सत्याग्रह क्या था, इसको लिखिए। यह भी प्रश्न आपको आसानी से मिल जाएंगे यार, गूगल पे सर्च कीजिएगा आसानी से मिल जाएंगे, उसको लिख के याद कर लीजिएगा, ठीक है। इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि इसका प्रश्न का उत्तर बड़ा बड़ा है, मेरे मोबाइल स्क्रीन में छोटा पड़ जाएगा, इसलिए मैं इसका उत्तर नहीं बता रहा हूँ, ये भी बता देता, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर अठारहवां देखिए कि भारत का संविधान लिखित एवं विस्तृत क्यों है, लिखिए कि भारत का संविधान लिखित एवं विस्तृत क्यों है। चाहे तो आप ये बता सकते हैं कि इकहरी नागरिकता किसे कहते हैं, ठीक है। तो दोनों में से कोई एक प्रश्न सर्च करके याद करके जाइएगा जरूर से एग्जाम में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं उन्नीसवां कि प्रारूप समिति का क्या अर्थ है, या तो भारतीय संविधान की चार विशेषताएं लिखिए। ये भी प्रश्न आपको आसानी से मिल जाएगा, याद कर लीजिएगा। चार नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा। बीसवां प्रश्न है, व्यवस्थापिका के चार लिखिए, मतलब चार कार्य लिखिए, या तो विधेयक पारित होने की प्रक्रिया क्या होती है उसको लिखना है। बहुत ईजी ईजी टॉपिक है, आराम से इन प्रश्नों को याद करके आप अच्छे मार्क्स पा पाएंगे। उपभोक्ता के चार अधिकार लिखना है, या तो उपभोक्ता शोषण के चार निदान लिखिए, ये भी आपको मिल जाएगा, आसानी से आप इसको याद कर पाओगे। बाईसवां प्रश्न सिंपल है कि दिए गए भारत के मानचित्र पर निम्नलिखित दर्शाए। भारत का एक मानचित्र आपको मिलेगा, उसी पर दर्शाना होगा कि मरुस्थलीय मिट्टी का क्षेत्र कहाँ है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, मुंबई हाई कहाँ पड़ता है, बाढ़ प्रभावित क्षेत्र कौन है, कच्छ की खाड़ी कौन सा है। तो यह पांचों जो टॉपिक दिखाई दे रहा है ना, आपको नक्शा मिलेगा, उसी पर आपको दर्शाना है। या तो वो कीजिए, या तो आपको यह अथवा में आपको ये करना है कि निम्नलिखित मौसमी दशाओं को स्पष्ट करने हेतु संकेत हिम, ओला, धुंधला प्रकाश, वर्षा, कुंवरा, यह दर्शाना है आप लोगों को। और तेईसवां है कि महामारी से बचने के पांच उपाय लिखिए, या तो आपदाओं के प्रभाव को कम करने के पांच उपाय लिखिए, ठीक है। तो सिंपल आप इसको आसानी से कर पाओगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों। चौबीस प्रश्न है, स्वतंत्रता सेनानी मंगल पांडे अथवा रानी लक्ष्मीबाई के बारे में लिखिए। ये भी प्रश्न आपको पाँच नंबर के लिए पूछा जाएगा, आराम से मिल जाएगा गूगल पे। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के पांच महत्व लिखिए, दोनों में इसको एक ही करना है, ठीक है। चलिए पच्चीसवां प्रश्न देखिए। पच्चीसवां प्रश्न क्या है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के पांच उद्देश्य लिखे, या तो मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय चेतना की जागृति हेतु प्रकाशित होने वाली समाचार पत्रों के नाम लिखना। ये भी चीज़ें आपको आसानी से उपलब्ध मिल जाएंगे और इसे आप आसानी से कर पाओगे, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर छब्बीस कि भारत के प्रधानमंत्री की शक्तियाँ लिखिए, या तो राज्यपाल के पांच कार्य लिखिए। तो ये भी प्रश्न आप आसानी से कर पाओगे। इसके इसके बाद ये जो मानचित्र आप लोगों को मिलेगा खुद स्कूल में, तो ये आप आसानी से कर पाओगे। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों सारे टॉपिक मैंने कवर करा दिए। अब हमको नहीं लगता है कि आप एक भी प्रश्न छोड़ के आओगे, सारे प्रश्न करके आओगे, ठीक है। पूरा फुल में फुल मार्क्स आपका आएगा, ठीक है, पूरा। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ठीक है। चलिए वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।